नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई हर प्रकार की जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। जानकारी ऐसी कि जिस पर यदि आप अमल करते हैं तो उसका प्रतिफल आप अवश्य ही देखते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। जानकारी है हमारे हिंदू नववर्ष के प्रारंभ होने से संबंधित। हमारा नया हिंदू नववर्ष 9 अप्रैल 2024 से प्रारंभ होगा, जिसे हम अंकों में श्री संवत और साके कहते हैं। श्री संवत और साके अंकों में श्री संवत 2081 का प्रारंभ होगा। अंग्रेजी में 2081 यानी कि 2081 श्री संवत का प्रारंभ 9 अप्रैल 2024 से होगा। और साके में श्री मच्छालिवानी साके कहा जाता है, साके में 1946वें वर्ष का प्रारंभ होगा, यानी कि 1946 का प्रारंभ 9 अप्रैल 2024 से होगा। और वैसे सन के हिसाब से देखा जाएगा 2024-25 पे से हम लिखते हैं। तो यह हिंदुओं का बहुत बड़ा दिन होता है और हिंदू धर्म को मानने वाले और इसके अनुयायी यहीं से अपना नया वर्ष का प्रारंभ मानते हैं। तो अपने आप में बहुत विशेष दिन होता है और परंपरा अनुसार, हिंदू धर्म की परंपरा के अनुसार यहाँ से ग्रहों का भी बहुत बड़ा परिवर्तन रहता है। कोई अशुभ ग्रह यदि हमें पीड़ा दे रहे हैं तो उनका जो फल होता है वह शांत कम होने लगता है। शुभ फल यदि हमें प्राप्त नहीं हो रहा है तो उस वो शुभ फल भी इस हिंदू नववर्ष के प्रारंभ होने से व्यक्ति को मिलना शुरू हो जाता है। तो बहुत बड़ा पर्व दक्षिण भारत की ओर इसे गुड़ी पड़वा के नाम से भी जाना जाता है। तो आज हम आप लोगों को बताएँगे कि इस नव वर्ष में आपकी जो राशि है वह आपके लिए कैसी रहेगी, अच्छी रहेगी। राशि का जो फल हम आज आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, 12 राशियों का फल इस एक एपिसोड में आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। पूर्व में क्या होता था, पहले वर्षों में हम अलग-अलग एपिसोड बनाते थे, मेष राशि, वृषभ राशि, तो वहां पर को क्या होता था कि लास्ट में कुछ राशियां छूट जाती थी। तो यहाँ पर को आज हम आप लोगों के लिए सटीक और संक्षिप्त में कागज में पूरी जानकारी आप लोगों के लिए मेष राशि से मीन राशि तक कैसी इस हिंदू नव वर्ष में रहेगी, क्या उपाय इनको करना चाहिए, किस ग्रह से संबंधित उपाय इनको करना चाहिए, पूरी जानकारी आपको मिलेगी। अंत तक एपिसोड के साथ बने रहिएगा। अपनी राशि से तो आप वाकिफ होंगे ही, अपने परिवारजनों की राशि से भी यदि आप वाकिफ है तो उनका फल भी आप अवश्य ही सुनिएगा। तो उससे पूर्व दो तीन चीजें आपको हम यहाँ पर को बताते हैं। तो हमारे हिंदू नववर्ष का एक नाम रहता है, इसे वैसे संवत्सर प्रतिपदा भी कहा जाता है। तो संवत्सर का नाम हिंदू नववर्ष का नाम रहता है। तो इस हिंदू नववर्ष का जो नाम है वह है कालयुक्त। बड़ा ही विचित्र नाम है कालयुक्त। काल का अर्थ तो संभवतः हर कोई व्यक्ति जानता है। काल यानी कि काल को मृत्यु भी कहा जाता है, बुरा वक्त भी कहा जाता है अपनी अपनी परिभाषा में। कोई अच्छा शब्द काल को नहीं कहा जाता। तो काल युक्त यानी कि काल से मिला हुआ यह जो नया हिंदू नववर्ष आया है उसका यह नाम है। तो नाम अपने आप में देख लीजिए और कल्पना कर लीजिए कि कैसा यह वर्ष रहेगा। कालयुक्त यानी कि परेशानियों से युक्त वर्ष यह बताया जाएगा, बताया जा रहा है। आप अन्य जगह भी देखेंगे, कहीं जो विद्वान ज्योतिषी हैं उनके आप सुनेंगे इस समय पे प्रवचन, जो उनकी जानकारी है तो आपको मिलेगा। कालयुक्त नाम ही है। तो इस जो हिंदू नववर्ष में आपको पूर्व से ही जानकारी रहती है कि यहाँ पे मंत्री, राजा आदि सब रहते हैं। तो इस हिंदू जो नववर्ष जो कालयुक्त है, इसके जो राजा है वह है मंगल ग्रह, भौम जिन्हें कहा जाता है। मंगल ग्रह इस नववर्ष के राजा है और मंत्री जो है वह शनि ग्रह है। ये दो पद बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, इनके पास के विभाग महत्वपूर्ण होते हैं। तो मंगल ग्रह के पास तो कई विभाग हैं, लेकिन शनि ग्रह इस बार विभाग रहित है, लेकिन अपने आप में पावरफुल हुए, क्योंकि मंत्री हैं वो, और उनसे प्रमुख जो राजा है वह है मंगल ग्रह। अब मंगल ग्रह के स्वभाव के बारे में ज्योतिषी तो जानते ही है, बहुत से लोग जो इसकी पीड़ा या शुभ फल से प्रभावित हैं, परिचित हैं, तो वो लोग अवश्य इनके स्वभाव के बारे में जानते हैं। मंगल ग्रह को सेनापति का दर्जा दिया गया है ज्योतिष शास्त्र में। मंगल ग्रह को आक्रामक ग्रह माना गया है, युवाओं का प्रेता प्रेरणाकारी ग्रह माना गया है, खून का संबंध मंगल ग्रह से माना जाता है, युद्ध का संबंध मंगल ग्रह से माना जाता है, आपसी अच्छे तालमेल का संबंध मंगल ग्रह से माना जाता है, भाई बंधुओं में बहुत अच्छा संबंध मंगल ग्रह की वजह से माना जाता है। तो और भी कई चीजें मंगल ग्रह से है, मंगल ग्रह के स्वभाव से जुड़ी है, भूमि का कारक मंगल ग्रह को माना जाता है। तो इस वर्ष यह राजा है, लेकिन जो इनका फल बताया गया है पूरे देश आदि के लिए, दुनिया के लिए जो ज्योतिषियों द्वारा, तो वो थोड़ा सा कुछ मिश्रित फल है, कोई बहुत अच्छा फल उसे नहीं कहा जाएगा। मंगल ग्रह जो सेनापति युद्ध कला में निपुण माने जाते हैं, तो बताया गया है कि इस वर्ष जो राजा लोग हैं, जो किसी देश के तानाशाह या जो उच्चाधिकारी लोग हैं, तो जो आक्रमण प्रवृत्ति के लोग हैं, जो मंगल ग्रह के स्वभाव से मैच खाते हैं, तो वहाँ पर को ऐसे लोगों के आपस में युद्ध की टकरार की संभावना इस वर्ष अवश्य बढ़ेगी। भूमि के कारक ग्रह हैं तो कहीं ना कहीं वर्षा की कमी भी इस वर्ष देखने में आएगी। इसके अतिरिक्त युवाओं में भी आक्रोश रहेगा, क्योंकि युवा वर्ग के प्रेरणाकारी ग्रह है, तो युवा वर्ग में रोजगार आदि की जो कमी आदि रहेगी उसके लिए आक्रोश आदि भी इस वर्ष बना रहेगा। और छोटी-छोटी बातों में जो छोटे-छोटे मुद्दे हैं वो बड़े मुद्दे तक चले जाएंगे। तो इस तरीके का फल इस वर्ष जो ज्योतिषियों द्वारा बताया गया है मंगल ग्रह का, कि राजा होने से मंगल ग्रह ऐसा ऐसा कर सकते हैं। और विशेष तौर पर बड़े जो राजा लोग हैं उनके आपसी जो संबंध है वो बहुत अच्छे नहीं रहेंगे। और जल में कमी ये चीज बताई गई है, अन्न में कमी ये चीज यहाँ पर को देखने में आई बताई गई है। इसके अतिरिक्त जो महत्वपूर्ण है यानी कि अनाज में कमी, कृषि में कमी, ये चीज भी इस वर्ष के जो फल में जो हम पंचांग आदि देख रहे हैं वहां पर कोई यह चीज दिखाई दे रही है, क्योंकि मंगल के राजा होने से और शनि के पास कोई भी पद आदि नहीं होने से, मंत्री होने से, और एक दूसरे की प्रवृत्ति भले ही कहीं ना कहीं समानता भी है लेकिन विपरीत है, एक दूसरे से कहीं ना कहीं शत्रुता वाली संबंध भी है। तो ये चीजें तो और भी आप जगह पे देख सकते हैं, लेकिन ये जो मेन फल है ये तो अवश्य ही घटित होता है। ये तो हर वर्ष का रहता है कि किसी भी वर्ष में जो राजा होगा या मंत्री होगा उससे संबंधित फल जो ज्योतिषाचार्य देते हैं, जो मिश्रित फल रहता है, तो वो कहीं ना कहीं अवश्य ही घटित होता है। तो ये बाकी चीजें तो आप अपनी जन्म पत्रिका या विशेष तौर पर किसी अच्छे गुरुजी से पूछकर भी प्राप्त कर सकते हैं कि क्या रहेगा, बहुत और भी जानकारी है इसमें। तो यहाँ पर को हम जो विशेष बात कर रहे हैं आपके राशि से कि आपकी राशि को कैसी रहेगी इस नव वर्ष में। और यहाँ पर को एक बात, चार राशियां थोड़ी बहुत अच्छा फल प्राप्त कर सकती हैं। वो कैसे? क्योंकि मंगल ग्रह जो राजा है उनकी राशि या जिस राशि में इनका प्रभाव बहुत अच्छा है जन्म कुंडली के अनुसार, जिस भाव में अगर मजबूत भाव में तो उससे संबंधित फल यह देंगे। मेष राशि व वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल होते हैं, संभवतः ये राशि अन्य राशियों से थोड़े आगे हैं और शनि के मंत्री होने से मकर राशि और कुंभ राशि भी अन्य राशियों से थोड़ी आगे हैं और तुला राशि में उच्च होते हैं, जिनके तुला राशि में उच्च है कुंडली में या अच्छी स्थिति में है, तो वो भाव वो राशि भी थोड़ी ठीक है उस व्यक्ति के लिए। और वैसे सामान्यतः मेष, वृश्चिक, मकर, धनु राशि अन्य राशियों की अपेक्षा थोड़ी सी कुछ आगे मानी जाएंगी। ये आपको ऐसा सटीक और संक्षिप्त फल मिल रहा है, बताया जा रहा है। आप वर्ष में भी इसे, इस एपिसोड को उठा के देखेंगे तो कहीं ना कहीं यह घटित होता हुआ अवश्य ही नजर आएगा। तो अब हम बात करते हैं जो हमने आप एक पन्ने में आपके लिए बना रखा है कि पूरी बारह राशियों का संक्षिप्त राशिफल, जिससे कि क्योंकि अलग-अलग एपिसोड बनाए तो बड़ी दिक्कतें होती है, हमें भी दिक्कत होती है, लेकिन एक ही में बना के ये प्रथम बार हम कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत अच्छा और सटीक है। हर वर्ष ही इस तरीके से हम जो राशिफल है प्रसारित करते रहेंगे। तो सर्वप्रथम जानते हैं मेष राशि का यह वर्ष कैसा रहेगा।
मेष राशि के लिए बताया गया है कि मेष राशि वालों के लिए प्रथम मास, जो कि पहला मास माना जाएगा, यह कष्ट, उसके पश्चात गुरु की कृपा दृष्टि इस राशि वालों को प्राप्त होगी, क्योंकि मेष राशि से फिर गुरु भी आगे को निकल रहे हैं, लेकिन पहला महीना कुछ थोड़ा सा भय एवं कष्ट वाला रहेगा, जो यहाँ से हिंदू नववर्ष से प्रारंभ होगा। तो इसके अलावा नवीन तथा रुके हुए कार्य होंगे, धन लाभ के मार्ग प्रशस्त होंगे, भौतिक सुख जो हम चीजें चाह रहे हैं अपने आसपास वो चीजें हमें अवश्य प्राप्त होंगी, संसाधनों में हमारे वृद्धि होगी, स्वास्थ्य में कभी उतार चढ़ाव की स्थिति बनेगी, वर्ष में स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव की स्थिति में इस राशि वालों की अवश्य ही रहेगी। आषाढ़ मास, आश्विन मास तथा फाल्गुन मास में कोई विशेष कार्य सिद्धि हो सकती है। किसी कार्य के लिए यदि आप योजनाबद्ध हैं तो इन मासों में आपको अवश्य ही सफलता मिल सकती है। और वर्ष के अपने जो खराब स्थिति के जो ग्रह हैं, विशेष तौर पर शनि राहु के अशुभ फलों के लिए ये ग्रह पीड़ा दे सकते हैं मेष राशि वालों को, तो इनकी न्यूनता के लिए इनका जपदान उपाय करना हितकर रहेगा मेष राशि वालों के लिए। तो संक्षिप्त व सटीक फल है, वर्ष में यह फल कहीं ना कहीं आप पर अवश्य ही घटित होगा। दूसरी राशि है वृषभ राशि वाली, वृषभ राशि। तो वृषभ राशि वालों के लिए यह हिंदू नववर्ष बताया गया है कि यह सामान्य फलदायक रहेगा। पारिवारिक समस्याओं से जूझना पड़ सकता है, पारिवारिक कष्ट आदि आ सकते हैं। एकादश राहु समय समय पर वित्त प्राप्ति करवाएगा। कहीं ना कहीं एकादश भाव में जो राहु का संबंध बना हुआ है तो कहीं ना कहीं से धन आदि का लाभ या कुछ न कुछ अंशदान धन रूपी आपको अवश्य ही कराएगा। वित्त यानी कि धन से ही संबंध होता है, लाभ करवाएगा। स्वयं एवं संतान की पदोन्नति से जहां मन प्रसन्न होगा, अपनी भी उन्नति कराएगा वृषभ राशि वालों को, और साथ में क्योंकि वृषभ राशि में उच्च के भी राहु माने जाते हैं और राहु का प्रभाव भी यहाँ पर को कहीं ना कहीं एकादश आदि देखने में भी आएगा, किंतु संतान की पदोन्नति से मन अवश्य ही प्रसन्न रहेगा। वहीं वैमनस्य तथा धन हानि से मानसिक कष्ट भी होगा। कहीं पर बेकार का धन चला जाना या किसी प्रकार का मानसिक कष्ट आदि से भी यहाँ पर को थोड़ा मन दुखी रहेगा। चैत्र मास, सावन मास, कार्तिक मास शुभ फलप्रद रहेंगे, यानी कि यह मास काफी अच्छे हैं। इन मासों में यदि व्यक्ति कोई कार्य योजना पहले से बनाई गई है, कोई शुभ कार्य आदि करे तो वो विशेष फलदायी रहेगा। वर्ष में गुरु, शनि एवं केतु कुछ पीड़ा दे सकते हैं, तो इनसे संबंधित जपदान उपाय आदि अवश्य ही वृषभ राशि वाले कर लें। तीसरी राशि हिंदू नव वर्ष में जो महत्वपूर्ण राशि है मिथुन राशि। तो इस राशि के जातकों के लिए क्या फल बताया गया है? मिथुन राशि वालों के लिए बताया गया है कि इस राशि वालों को इस वर्ष में मिले जुले फल प्राप्त होंगे, यानी कि बहुत अच्छा वर्ष भी नहीं है, बहुत खराब वर्ष भी नहीं है, एक सामान्य वर्ष है, यानी कि फल मिलता रहेगा टाइम टाइम पर।
अधिक परिश्रम करने के बाद भी अच्छे परिणाम मिलने की संभावनाएं बहुत कम रहेंगी, यानी कि ये वर्ष थोड़ा सा कुछ सामान्य है कि हम अधिक मेहनत करेंगे तो फल हमें यहाँ पर को कम ही प्राप्त होगा। वाणी पे संयम रखना शुभ फलप्रद रहेगा। कैसी भी परिस्थितियां हो, कैसी भी स्थितियां हो, तो हमें वाणी पे संयम अवश्य ही रखना चाहिए। कृषि कार्य करने से धन लाभ, कृषि कार्य करने से किसी न किसी प्रकार का लाभ अवश्य ही होगा। यदि व्यक्ति कृषि कार्य नहीं भी करता है तो इस परिस्थिति में अपने घर के जो बालकनी आदि में गमले में फूल आदि लगाकर प्रतिदिन उसकी गुड़ाई या हफ्ते में एक दिन गुड़ाई कर, करना भी कृषि कार्य कहलाता है। तो ऐसा करने से भी कार्य सिद्ध होंगे, धन लाभ अवश्य ही होगा। वैशाख, भाद्रपद एवं मार्गशीर्ष में महत्वपूर्ण कार्य करना शुभ फलप्रद रहेगा। वैशाख मास, भाद्रपद मास, मार्गशीर्ष में महत्वपूर्ण कार्य करना शुभ फलप्रद रहेगा। तो कोई भी बड़ा कार्य आप करना चाह रहे हैं तो इन मासों में करिए। और वर्ष में गुरु, शनि, राहु और केतु का जपदान अवश्य कर ले, क्योंकि यह ग्रह मिथुन राशि वालों के लिए कहीं ना कहीं बाधा, पीड़ा आदि उत्पन्न कर सकते हैं। इनसे संबंधित उपाय आदि वर्ष में अवश्य कर लेना चाहिए। जो वर्ष के पीड़ादायक ग्रह होते हैं उनका अगर आप सही तरीके से एक हफ्ते भी जप दान या एक दिन भी बहुत अच्छी तरीके से जप दान करते हैं तो वर्ष का अरिष्ट फल उनका दूर हो जाता है। अब इसके बाद अगली राशि है कर्क राशि। कर्क राशि वाली जो कि शनि की ढैया से प्रभावित तो रहेंगे ही, परिश्रम के अनुरूप फल प्राप्ति में संदेह प्राय वर्ष भर ही बना रहेगा। वो जितना परिश्रम करेंगे, एक तो साढ़े साती है, उसके अनुरूप फल उनको संभवतः ही मिल पाएगा, पूर्ण फल मिलने में संशय बना रहेगा। दुर्घटनाएं एवं शत्रु प्रबल होंगे। बार बार चोटों का लगना या किसी न किसी प्रकार के घटनाओं का हमारे साथ घटना या शत्रु का बार बार सामने आ जाना या पीड़ा देना यह वर्ष में बना रहेगा। भवन अथवा भूमि में निवेश करना शुभ रहेगा। आप चाहें तो अगर कुछ आपके पास धन आदि है तो भवन आप बना सकते हैं, भूमि में निवेश आदि इस वर्ष कर सकते हैं, काफी आगे को यह लाभप्रद माना जाएगा। विद्यार्थियों को वर्ष में अच्छे परिणाम मिलेंगे। कर्क राशि के जो विद्यार्थी है उनके लिए खुशखबरी है कि वर्ष में कोई प्रतियोगिता परीक्षा आदि के लिए आपने तैयारी आदि की है, टेस्ट आदि दिया हुआ है, तो यहाँ पर कोई सफलता आदि आपको अवश्य ही प्राप्त हो सकती है। ज्येष्ठ, आश्विन और पौष मास में महत्वपूर्ण कार्य सिद्ध करें। यदि किसी कार्य को आप करना चाह रहे हैं, कोई कार्य योजना है, कोई वाहन लेना है, कोई भवन बनाना है, कोई विशेष कार्य करना, विवाह आदि, तो ये ज्येष्ठ, आश्विन और पौष मास में कोई विशेष कार्य जो बड़े कार्य होते हैं तो यहाँ पर करना अच्छा रहेगा। शनि और राहु का जपदान इस वर्ष अवश्य कर ले, नहीं तो यह परेशानी उत्पन्न कर सकते हैं, बड़े बने अच्छे कार्य हमारे बिगाड़ सकते हैं। पीड़ा देने वाले ग्रह शनि और राहु माने जाएंगे। इनके अशुभ फल का परिहार करने हेतु इनका जप दान व इनसे संबंधित उपाय आप अवश्य ही कर ले। अगली राशि है सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए यह जो वर्ष है सामान्य फलदायक बताया गया है। यह हिंदू नववर्ष।
वर्ष के पहले माह में सम्मान एवं धन वृद्धि के प्रबल योग है। सिंह राशि वालों के लिए जो जहां से 9 अप्रैल से यह वर्ष शुरू हो रहा है तो अगला एक महीना यानी कि 9 मई तक, यानी कि इसमें यह बताया गया है कि मान सम्मान या अपना पद वृद्धि हेतु यह समय बहुत अच्छा है, धन लाभ हेतु यह समय, धन वृद्धि हेतु यह समय बहुत अच्छा है। अच्छा योग यहाँ पर को बताया जा रहा है। सिंह राशि वालों के लिए गुरु के राशि परिवर्तन के बाद धनागम के स्रोतों में बाधाएं आएंगी। गुरु का राशि परिवर्तन लगभग लगभग 30 अप्रैल के आसपास है, जो कि वृषभ राशि में गुरु जाएंगे। इसके बारे में भी हम आप लोगों के लिए बीच में एपिसोड लेकर आएंगे, अभी समय है। लेकिन यह परिवर्तन धनागम, जहां से धन आ रहा है, उसके स्रोतों के लिए यह थोड़ा सा कुछ अच्छा नहीं है। यहाँ पर को बाधाएं उत्पन्न करने वाला यह गुरु का राशि परिवर्तन है। विद्यार्थियों को प्रतियोगिताओं के क्षेत्र में आंशिक सफलता, यानी कि जो सिंह राशि के विद्यार्थी हैं उन्हें थोड़ा मेहनत की जरूरत है, आंशिक सफलता ही मिलेगी बताया जा रहा है। राजद्वार से परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, अपने उच्च अधिकारी या किसी बड़े लोगों के द्वारा थोड़ा परेशानी उत्पन्न हो सकती है नौकरी में या अन्य कार्य क्षेत्र में। आषाढ़, कार्तिक तथा माघ माह शुभ फलप्रद है, यानी कि सिंह राशि वालों के लिए आषाढ़ मास, कार्तिक मास तथा माघ माह जो है वह विशेष शुभ फलदायी है। इन मासों में विशेष शुभ कार्य करने चाहिए, अच्छे कार्य जो कि लंबे समय तक फल देते हैं। शिव आराधना तथा गुरु शनि राहु एवं केतु जपदान करना श्रेयस्कर रहेगा वर्ष के लिए, विशेष तौर पर सिंह राशि वालों के लिए। शिव जी की आराधना, गुरु शनि राहु एवं केतु ग्रह का जपदान या इनसे संबंधित उपाय आराधनाएं आप कर सकते हैं, वर्ष बहुत अच्छा व्यतीत होगा। अगली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए यह वर्ष थोड़ा सा अच्छा विशेष बताया गया है। राशि वालों को यह वर्ष यश तथा सम्मान देगा, इसमें वृद्धि करने वाला वर्ष यह रहेगा। धनागम के नए स्रोत उत्पन्न होंगे तथा पुराने रुके हुए धन की भी प्राप्ति होगी। कोई पुराने रुके हुए कार्य तो प्रारंभ होंगे ही होंगे, नए कार्य भी प्रारंभ होंगे। कोई पहले से अगर हमारा कोई धन आदि रुका हुआ है तो वह भी हमें प्राप्त होगा। भौतिक सुख संसाधनों में वृद्धि होगी। जो नए सुख संसाधन हम चाह रहे हैं, कोई चीजों की कार्य योजनाएं बनी हो, अवश्य इस वर्ष में प्राप्त होने वाली है। पुलिस अथवा सेना में कार्यरत व्यक्तियों को पदोन्नति के अवसर अवश्य मिलेंगे। यदि कन्या राशि वाले जो लोग पुलिस में हैं, सेना में हैं या ऐसी जगहों पे हैं तो उन्हें पदोन्नति के अवसर अवश्य इस वर्ष प्राप्त होंगे। सावन, मार्गशीर्ष, फाल्गुन मास शुभ फलप्रद बताए गए हैं। कन्या राशि वालों के लिए सावन मास, मार्गशीर्ष मास और फाल्गुन मास में ही शुभ व विशेष कार्य करने चाहिए। जो कार्य योजना उन्होंने बनाई है कि वर्ष हम करेंगे तो इन वर्षों में, इन महीनों में ही करिए। ये जीवन पर्यंत फलदायी, कभी भी या निष्फल नहीं जाएंगे, इनका शुभ फल ही प्राप्त आपको होएगा।
राहु व केतु के जपदान तथा हनुमान जी की आराधना करने से अशुभ फलों में न्यूनता आएगी व शुभ फल में वृद्धि होगी। वर्ष की शुभता हेतु कहीं यह ग्रह विशेष तौर पर राहु व केतु अड़ंगा ना लगा दें, रुकावट बाधा पैदा ना करें, तो इसलिए इनका जपदान आदि कर ले। इनसे संबंधित उपाय कन्या राशि वाले अवश्य ही कर ले। अगली राशि है तुला राशि। तुला राशि को वर्ष के प्रथम मास में सम्मान एवं यश प्राप्ति होगी, यानी कि पहला मास बहुत अच्छा बताया गया है तुला राशि वालों के लिए। संतान के लिए थोड़ा सा कुछ कमजोर रहेगा, संतान से संबंधित वर्ष में पीड़ाएं उत्पन्न हो सकती है, किसी न किसी प्रकार की चिंता अवश्य ही बनी रहेगी। यद्यपि धनागम के नए स्रोत तो बनेंगे, बल धन के नए स्रोत या कहीं नई जगह से धन आना या धन में वृद्धि तो अवश्य रहेगी, परंतु धनागम में रुकावटें भी उत्पन्न होंगी। तुला राशि वालों के लिए धन तो आएगा लेकिन रुकावटों के साथ साथ आएगा बताया जा रहा है। वर्ष में प्रायः उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहेगी, यानी कि पूरा वर्ष उतार चढ़ाव से भरा हुआ रहेगा, कभी ऊपर कभी नीचे, इस तरीके का रहेगा। भाद्रपद, पौष तथा चैत्र मासों में महत्वपूर्ण कार्य सिद्ध कर लें। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि भाद्रपद, पौष तथा चैत्र मास तुला राशि वालों के लिए विशेष है, तो इनमें ही कोई अपने विशेष कार्य जो आप चाह रहे हैं वर्ष में करना, अच्छे कार्य को यहीं पर को सिद्ध कर लें। गुरु, शनि तथा केतु का जपदान एवं शिवादरा, शिव आराधना करने से अशुभ फलों में न्यूनता अवश्य आएगी व शुभ फल प्राप्त अवश्य ही होंगे। यानी कि गुरु ग्रह, शनि ग्रह व केतु ग्रह रुकावट आदि पैदा कर सकते हैं, बाधाएं उत्पन्न कर सकते हैं, तो इनसे संबंधित जप, दान, उपाय, आराधना करना हितकर रहेगा और शिव आराधना करना भी हितकर रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों का यह वर्ष वैसे भी शनि की ढैया से प्रारंभ होगा और वर्ष में लगभग लगभग ढैया बनी रहेगी। चल अचल संपत्ति में निवेश करना अच्छा रहेगा वृश्चिक राशि वालों के लिए। शनि की ढैया है और शनि भूमि आदि में, प्रॉपर्टी आदि में लाभ भी देने वाले हैं। हो सकता है जन्म कुंडली में बहुत अच्छी स्थिति हो तो अवश्य ही लाभ होगा, लेकिन वैसे भी वृश्चिक राशि वालों के लिए बताएगा कि भूमि में निवेश करना या भवन अचल अचल संपत्ति में निवेश करना शुभ रहेगा वृश्चिक राशि वालों के लिए। यश एवं सम्मान की दृष्टि से वर्ष शुभ रहेगा, यश एवं सम्मान हमें प्राप्त होगा, कहीं ना कहीं अच्छा वर्ष बताया जाएगा। शत्रु प्रबल होंगे परंतु स्वयं परास्त भी होंगे। वर्ष इतना अच्छा है, शनि की ढैया है और शत्रु तो आएंगे, बल सामने से आएंगे, लेकिन स्वयं ही वह दब जाएंगे, बिना कुछ की नुकसान पहुंचाए हुए ही नष्ट हो जाएंगे। वैशाख, आश्विन एवं माघ मास शुभ फलप्रद है। वैशाख मास, आश्विन मास एवं माघ मास विशेष शुभ फल देने वाले हैं। इन्हीं मासों में कोई विशेष कार्य, शुभ कार्य, अच्छे कार्य करने चाहिए जिनसे की सिद्धि हमें प्राप्त हो। शनि और राहु का जपदान तथा हनुमान जी की आराधना शुभ फलप्रद रहे।
यानी कि शनि और राहु का जप, दान, पूजा, उपाय आदि आराधना अवश्य कर लेनी चाहिए, क्योंकि यह रुकावट आदि वर्ष में कर सकते हैं। यदि शुरुआत में ही हम इनसे संबंधित उपाय आदि कर ले तो वर्ष हमारा बहुत अच्छा रहेगा। हनुमान जी की आराधना वर्ष में अवश्य ही करनी चाहिए। धनु राशि राशि वालों का वर्ष पहले माह में सुख संसाधनों में वृद्धि, तो शुरुआत रहेगी 9 अप्रैल से, तो पहला महीना बहुत अच्छा रहेगा। कुछ सुख संसाधनों में वृद्धि हो सकती है, कोई नया वाहन, नया वाहन या भूमि, भवन आदि कुछ न कुछ जुड़ सकता है, कुछ नई चीज घर में अवश्य आने की संभावनाएं बनेंगी। तत्पश्चात शोक एवं कष्ट प्राय वर्ष पर ही रहेगा। धनु राशि वालों के लिए थोड़ा सा कुछ कष्टदायी बताया गया है कि पहला महीना तो ठीक रहेगा, लेकिन आधे आगे को समस्याएं आ सकती है, कष्ट बने रह सकते हैं। शत्रु बाधा और अप्रिय घटनाएं प्रभावी रहेंगी। शत्रु बाधा रहेगी बल और कुछ ऐसी घटनाएं घट सकती है जो मन को झकझोर दे, अप्रिय घटनाएं घटने की संभावना बिल्कुल रहेगी। आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं रहेगी। अब सीधा सीधा सा बताया गया है इस बार कि आर्थिक स्थिति थोड़ा सा कुछ ठीक ठाक धनु राशि वालों की नहीं रह सकती है, दिक्कतें आ सकती है। नए कामों में बाधाएं उत्पन्न होंगी। ज्येष्ठ, कार्तिक तथा फाल्गुन मास में महत्वपूर्ण कार्य सिद्ध कर लें, क्योंकि वर्ष सामान्य है, थोड़ा सा दिक्कत देने वाला है, तो यहाँ पर भी कोई विशेष कार्य आपको करने हैं तो इन्हीं मासों में करिए, यानी कि ज्येष्ठ मास, कार्तिक मास तथा फाल्गुन मास में, ताकि इस में किए गए कार्य बहुत अच्छा फल दे। जो कष्ट आदि है उनकी भरपाई आदि कर ले, जो नुकसान आदि हो रहा है उनकी भरपाई अच्छे समय में कोई कार्य करने से हो जाती है। गुरु राहु तथा केतु का जपदान शिवाराधना से अशुभ फलों में न्यूनता आएगी, वह शुभ फल प्राप्त होगा। गुरु राहु तथा केतु का जप, दान, उपाय, आराधना किसी न किसी प्रकार की ढेरों उपाय हम लाए हैं, ढेरों मंत्र आप लाए हैं, देख सकते हैं चैनल पे हर ग्रह से संबंधित, तो कुछ न कुछ करिए, शुरुआत में करिए। वर्ष शुरुआत में आपने अच्छी तरीके से एक हफ्ते दस दिन भी कर दिया तो समझ लीजिए वर्ष भर के अरिष्ट आपके निपट गए। अब अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि जिसमें कि शनि की लात की साढ़े साती भी चल रही है। राशि वालों के लिए साढ़े साती के प्रभाव 29 मार्च से 2025 तक प्रभावित रहेंगे। धन हानि, दुर्घटना एवं मानसिक तनाव होने की संभावना प्राय वर्ष भर बनी रहेगी। वर्ष के पहले एक मास उपरांत सुख तथा लाभ के योग बन रहे हैं। पहला मास थोड़ा सा कुछ कमजोर है जो प्रारंभ हो रहा है हिंदू नववर्ष, उसके बाद आगे को अच्छा बताया जा रहा है। सुख तथा लाभ के अवसर अवश्य ही प्राप्त होंगे, योग बन रहे हैं। आषाढ़, मार्गशीर्ष, चैत्र मासों में शुभ परिणाम मिलेंगे। कोई भी शुभ कार्य करना हो तो इन्हीं मासों में करना चाहिए। शनि और केतु ग्रह के जपदान तथा शिवाराधना से अशुभ फलों का परिहार संभव होगा।
वैसे भी मकर राशि वालों में शनि की साढ़े साती है। शनि ग्रह जप दान, पीपल पूजा आदि अवश्य कर लेनी चाहिए। किसी अच्छे ज्योतिष से राय मशवरा जरूर कर लेना चाहिए। इसके अतिरिक्त शनि केतु कहीं बहुत बड़ी बाधा पीड़ा हमें न दे, कष्ट न दे, तो इनका जप दान कुछ न कुछ पूजा आराधना अवश्य कर लेनी चाहिए तथा शिव आराधना अवश्य ही करती रहनी चाहिए। कुंभ राशि, यह भी शनि ग्रह की भोग की साढ़े साती से प्रभावित रहेगी। राशि वालों का वर्ष सामान्य फलकारक रहेगा। प्रियजनों से दूरी बढ़ेगी। जिन लोग जो अपने प्रियजन हैं, हो सकता है उनसे दूर जाना पड़े, नौकरी या किसी अन्य कारण से थोड़ा दूरी रह सकती है। आर्थिक, मानसिक एवं शारीरिक कष्ट प्राय वर्ष भर रहेगा। एक तो साढ़े साती का प्रभाव है, शनि का प्रभाव है, शनि की स्वराशि है, तब भी आर्थिक, मानसिक एवं शारीरिक कष्ट वर्ष में मिलता जुलता रहेगा। अकारण भ्रमण, कार्यक्रम तथा शत्रु बाधा में मन व्यथित रहेगा। अकारण भ्रमण, बिना कारण से भ्रमण हो रहेगा, कोई निश्चित कार्यक्रम नहीं रहेंगे और इसके अलावा शत्रु बाधा से मन व्यथित रहेगा। जमीन जायदाद एवं भवन में निवेश करना अच्छा रहेगा। शनि वैसे भी हितकर रहता है कुंभ राशि वालों के लिए, स्वामी है और इन चीजों के लिए कारक भी बताए गए हैं, तो अवश्य ही यदि आपके पास पूंजी आदि है तो जमीन जायदाद एवं भवन में निवेश करें, कहीं ना कहीं इसका लाभ अवश्य ही मिलेगा। वैशाख, सावन तथा पौष माह में महत्वपूर्ण कार्य सिद्ध कर लें। अगर आपको कोई विशेष कार्य सिद्ध करने हैं तो उसके लिए मास बताए गए हैं, यह बहुत सटीक मास है आप लोगों के लिए। वैशाख मास, सावन मास तथा पौष मास में महत्वपूर्ण कार्य सिद्ध कर ले। गुरु शनि, राहु तथा केतु का जपदान एवं हनुमान जी की आराधना अवश्य ही करें। गुरु शनि, शनि की तो साढ़े सात ही है, राहु व केतु का भी साथ में जपदान एवं पूजा आराधना अवश्य करनी चाहिए। वर्ष में हनुमान जी की आराधना अवश्य करते रहनी चाहिए ताकि शुभ फल प्राप्त हो, अशुभ फलों का शमन हो। अंतिम राशि है मीन राशि। मीन राशि वाले जो शनि की दृष्टि बनी हुई है, दृष्टि की साढ़े साती से प्रभावित हैं, पहले मास में आर्थिक लाभ के अवसर प्राप्त होंगे, यानी कि 9 अप्रैल से 9 मई के बीच में कुछ आर्थिक लाभ के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। पारिवारिक कलह, रोग एवं शत्रु बाधा से मन व्यथित रहेगा। वर्ष में पारिवारिक क्लेश रहेगा, कोई ना कोई दिक्कत है परिवार में, मनमुटाव आदि रहेंगी। रोग, किसी को रोग या स्वयं को रोग हो सकता है, कोई हेल्थ वाइज प्रॉब्लम आ सकती है। शत्रु बाधा, अकारण शत्रु बाधा जो कि मन को व्यथित करे रहती है, वह यहाँ पर को मिलने की संभावना है, जिससे कि मन व्यथित रहेगा। जीवन में संघर्ष बढ़ेगा। जो संघर्ष चल रहा है या नहीं है तो कुछ संघर्ष का अनुभव हमें अवश्य होगा कि यार कुछ हमारे लिए चीजें बढ़ गई हैं। चल अचल संपत्ति में निवेश फलप्रद है, क्योंकि शनि की साढ़े साती है दृष्टि की, और शनि इनके लिए बड़े हित कर रहते हैं, कारक रहते हैं। देखो कहा जाता है ज्योतिष शास्त्र में, जब शनि की ढैया साढ़े साती महादशा आएगी तभी व्यक्ति अपने जीवन में कहीं पर कोई जमीन ले पाता है, कोई भवन ले पाता है, कोई वाहन ले पाता है, कुछ भी बड़ी चीज लेता है तो बिना शनि की दृष्टि या शनि के साढ़े साती ढैया आदि के बगैर नहीं ले पाता है। तो यहाँ पर कोई इन चीजों के कारक है तो निवेश करोगे तो शनि का प्रभाव है, कहीं ना कहीं इसमें लॉस नहीं उठाना पड़ेगा, लाभ ही उठाएँगे।
ज्येष्ठ, भाद्रपद तथा माघ मास शुभ रहेगा। कोई भी कार्य करना है तो इन तीन मासों में करिए, अवश्य ही सफलता मिलेगी, फलेगा वो महत्वपूर्ण कार्य या कोई भी कार्य करना हो। ज्येष्ठ मास, भाद्रपद मास तथा माघ मास। गुरु, शनि, राहु तथा केतु का जपदान एवं शिव आराधना से शिव आराधना से अशुभ फलों का शमन होगा एवं शुभ फल प्राप्त होगा। यानी कि गुरु, शनि, राहु, केतु का जप दान अवश्य कर ले, इनसे संबंधित उपाय अवश्य कर ले, आराधनाएं अवश्य कर ले और साथ में शिव आराधना करते रहे। इससे आपकी राशि ठीक रहेगी, बहुत बड़ी भारी समस्याएं नहीं आएंगी और जो भी रहेगा अच्छा रहेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात हम आपसे इतना जरूर कहते हैं, देखो जीवन में धन बहुत जाता है, कहीं भी चला जाता है, कैसा भी चला जाता है, व्यर्थ भी चला जाता है। तो यदि आपके पास जन्म पत्रिका हो तो अपने निकटतम ज्योतिषी से, क्योंकि नया वर्ष है, देखो ग्रह भी खुल जाएंगे, नए वर्ष में ग्रहों की तो बातें हो रही है, पत्रिका खुल जाएगी, कुछ नहीं हो रहा है तो कुछ होएगा जरूर। सौ, दो सौ, पांच सौ, हजार, जिसकी जो दक्षिणा है, जो आपकी अपनी सामर्थ्य है, उस अनुसार उनको देकर अपने ग्रहों के बारे में अवश्य जानिए कि हमारा यह नया वर्ष कैसा है। अपनी राशि के बारे में जानिए, अपने नक्षत्र के बारे में जानिए कि हमारा नक्षत्र क्या है, किस कहाँ गया है, दाएं हाथ में गया है, दाएं पैर में गया है, बाएं हाथ में गया है, बाएं पैर में गया है, हृदय में गया है, मुख में गया है, सिर में गया है। नक्षत्र का बहुत बड़ा फल होता है वर्ष में। बाएं पांव में जाना, बाएं हाथ में जाना बड़ा अशुभ माना जाता है। व्यर्थ भ्रमण यात्रा कई कष्टदायी माना जाता है, कहीं पर शुभ भी होता है, लेकिन हम वो जानते ही नहीं है। हमारी राशि शुद्ध है, अशुद्ध है, कौन कहीं अपैट तो नहीं है, अशुद्ध तो नहीं है, वर्ष अशुद्ध तो नहीं है, मास अशुद्ध तो नहीं है। ये चीजें सब जन्म पत्रिका बताती है। नए पंचांग आ गए हैं, नई ग्रह स्थिति आई हुई है। तो हम आपसे निवेदन करेंगे कि अपने नजदीक अपने जो प्रिय ज्योतिषी हैं, जो आपके कुल ज्योतिषी है, उनको अवश्य ही दिखाइए। और आपका ये वर्ष अगर आप ऐसा करते हैं तो समझ के चलिए कुछ न कुछ आपको अवश्य मिलेगा जो आज तक विगत वर्षों में नहीं मिला हुआ है। ग्रह ही देते हैं, ग्रह ही लेते हैं। जो समझ गया तो समझ लो उसका बेड़ा पार हो गया। तो ये बारह राशियों का संक्षिप्त राशिफल था। किसी को किसी प्रकार का कोई संदेह हो, कोई बात समझ में नहीं आई हो, अपनी राशि के बारे में जो जानकारी हमने यहाँ पर को दी वही जानकारी हम उसको दे सकते हैं। इसके अतिरिक्त जानकारी, क्योंकि समय लगता है, बहुत मेहनत भी लगती है इन चीजों को बनाने में, तो ये अगर कोई कंफ्यूज होगा कि भाई आपने वहां पर बोला था हमारी समझ में नहीं आया, तो वो कागज हमारे पास है, वहीं पर को हम बोलकर उस व्यक्ति को बता देंगे। थोड़ा बहुत जितना हमारी ओर से होगा हम उसको समझाने का प्रयास अवश्य करेंगे। तो हिंदू नववर्ष की पुनः आपको हार्दिक शुभकामनाएं। यह वर्ष आपके जीवन में तमाम खुशियां लेके आए, आपकी नई कार्य योजनाएं बने, उनमें आप सफल हो। ये वर्ष आपको विगत के वर्षों से बहुत आगे लेके जाए और ऐसा वर्ष बन जाए कि जैसा वर्ष आपकी कल्पनाओं में भी नहीं था। आप याद रखें कि विगत सारे वर्ष एक तरफ, ये अकेला एक वर्ष उन पर भारी, ऐसा वर्ष यह आपके लिए जाए, ऐसी कामना हम आप लोगों के लिए करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। ऐसे ही अगले वर्ष भी हम राशिफल लेके आएंगे। वर्ष में तो तीन सौ पैंसठ दिन हमारे एपिसोड आते रहेंगे, वो तो ज्योतिष से संबंधित, लेकिन ये मौका जो हमें जो संवत्सर आदि का बोलने का मौका मिलता है, राशिफल बताने का मौका मिलता है, यहीं पर को या अंग्रेजी नववर्ष के आसपास मिलता है। वहां पर तो आजकल समय अभाव के कारण नहीं ले पाते, नहीं ला पाते आप लोगों के लिए, लेकिन यहाँ पर को हर वर्ष भले ही वह किसी न किसी रूप में हम ये जानकारियां आप लोगों तक अवश्य पहुंचाते हैं। और बहुत से लोगों को ये जानकारी पसंद भी आती है, वो मैसेज भी करते हैं, फोन भी करते हैं, तो हमें भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो फिलहाल आप जानकारी पे अमल करिए। किसी प्रकार का कोई संदेह हो तो आप हमें फोन कर सकते हैं, नीचे पे हमारे नंबर दिए रहते हैं। नए लोगों से आग्रह रहता है Gayatri jyotish Kendra के साथ जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन अवश्य दबाएं। जानकारी पसंद आए तो आगे भी जरूर बढ़ाकर शेयर करें। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।